नमस्कार दोस्तो आई टी आई टेक्निकल इंफॉर्मेशन यूट्यूब चैनल के आपका स्वागत है तो दोस्तो हम लोग फीटर टेड के बहुत ही महत्पून परसन को सॉल्व कर रहे थे अब तक हमने चार सेट कंप्लीट कर ली हैं आज हम लोग का पाजमा सेट है तो चलि सुरू करते हैं आज का पहला प्रसन है कि वीच टाइप ऑफ की यूजड इफ दा हब आफ पुल्ली हैस्टू एक्स लिए स्लाइट ऑन दसाफ्ट टू सम डिस्टेंस यदि हभी या पुल्ली को अच्छे रूप से कुछ दूरी तक साफ्ट पर सलाइड करना है तो किस प्र इसके प्र करते हैं तो इसका करक्टर और की आईए फीधर्की के बारे में जानते हैं तो हमारा फीधर्की है और यह जो है पुल्ली या गेर लगा हुआ है और यह हैं और soft में क्या लगएगा? feeder की और ये feeder की लगाने से क्या होगा? कि soft का movement हो सकता है तो आएड़े जाते हैं कि feeder की यह सामनांतर की है जिसके किनारे गोल होते हैं इसका किनारा यह जो है क्या है? गोल है जब हव याप लिको soft के अचपर कुछ दूरी तक slide करना होता है तब क्या करते हैं हम feeder key का प्रयोग करते हैं इस feeder key को जो है tight feet या screw द्वारा कसा जाता है तो यह screw यहाँ पे देख रहे हैं कि hole है और इसको जो है screw के द्वारा कस दिया जाता है जब हमको कहीं पे slide करना हो soft या hub को तो हम लोग feeder की का प्रयोग करते हैं तो what is the name of the file इस file का नाम क्या है जो figure देख रहे हैं इस file का नाम बताईए तो यह filler file नहीं है यह हमारा क्या है warding file है warding file का जो प्रयोग हम लोग करते हैं वो key repair और log के repair में करते हैं आईए जानते हैं तो यह हमारा क्या है warding file है warding file का यह संकीन जगह में filing करने के लिए warding file को एक बिंदू में tapered करते हैं लग जहां पे संकीन यानि कि कम जगह वहां पे file करना हो तो वहां पे क्या यह taper भाग है वहां से वो filing किया जाता है इसमें द्वी करतन फेस या एकल करतन फेस होते हैं ताला मरमद में warding file का परियोग करते हैं या कुझी में warding noach filing यानि की में क्या होता है देखते हैं कि वो noach बना होता है या की वे बना होता है वहाँ पर फाइलिंग करने के लिए हम लोग क्या करेंगे वाइडिंग फाइल का परियोग करेंगे अगला प्रस्न है कि वीच नर्ट प्रोटेक्ट्स दा बोल्ट इन थ्रेड फॉर्म डैमेज डैमेज से कौन सा नर्ट बोल्ट के सीरो की चुरियों को नुकसान होने से बचाता है वोल्ट के सीरे की जो चुरिया होती है उसको नुकसान होने से बचाता है तो इससे करेक्ट एंसर होगा option A क्या होता है कि उसके सीरे पर एक round type का कैप लगा होता है जिससे क्या होता है कि उसके सीरे का थ्रेड जो है वो बच जाता है चलिरे अगले प्रसCI पर अगला प्रस्न है कि which is grade sleep gauge is used for precision tool room application precision tool room के अनिर्प्योग के लिए किस grade के sleep gauge का उप्योग किया जाता है तो दोस्तो हम लोग जानते हैं कि grade 2 जो है वो workshop के लिए use जो general workshop होता है वहाँ पे जो slip ये जो होता है वो grade 2 के use होते हैं grade 1 के जो होते हैं वो हमारे precision tool room में किया जाते हैं grade 0 जो होते हैं वो reference के लिए use किया जाते हैं और grade 00 जो होते हैं वो calibration में use किया जाता है तो इसका correct answer होगा कि option C की tool room में जो sleep gauge यूज होता है वो grade 1 की label का होता है प्रस्ण है Which material is used to make sleep gauge block? Sleep gauge block बनाने के लिए किस material का उपयोग किया जाता है? तो slip gauge बनाने के लिए हम लोग high grade steel with low thermal expansion का पड़ियोग करते हैं तो इसका correct answer होगा option C High grade steel with low thermal expansion Which operation is performed with fine abrasive particles? महिन अब घर सक कनो का उपयोग किस operation में किया जाता है? Fine abrasive का पड़ियोग जो हम लोग करते हैं वो lapping में करते हैं तो इसका correct answer होगा option B lapping चलिए अगले प्रसंद पर What is the purpose of normalizing? Normalizing करने का उद्देश क्या है? तो normalizing हम लोग करते हैं किस लिए? Remove, stress and strain Stress और strain को remove करने के लिए हम लोग क्या करते हैं? Normalizing प्रकिरिया करते हैं तो correct answer होगा option D Normalizing, stress और strain को remove करने के लिए किया जाता है Which structure of steel contains 0% carbon? Steel की किस सनचना में? 0% carbon होता है तो steel का कई structure होते हैं? Ferrite, Perlite, Austinite और Semitite तो 0% जो carbon होता है वो ferrite में होता है और ये जो है pure loha होता है इस कारण इसमें क्या होता है? 0% carbon होता है तो इसका correct answer होगा option A ये बहुत ही soft iron होता है चलिए अगले परसन पर अगला परसन है What is the method of surface hardening? Surface hardening की कौन सी विधी है? तो ये surface hardening की जो है देख रहे हैं कि यहाँ पर एक job लगा है वाक्टिस लगा है और उसके उपर copper का tube लगा हुआ है ये जो है हमारा copper का tube लगा हुआ है और इसमें जो है electricity के दोवारा जब electric देते हैं तो ये क्या करता है? कि heat देता है और ये जो है hardening करता है तो ये हमारा क्या है? induction hardening तो इसका correct answer होगा option D ये induction hardening का एक प्रकिरिया है चलिए अगले प्रसंट पे अगला प्रसंट है कि which type of key is used for transmissing high torque on both direction of rotation आपको क्या करना है? कि दोनों direction में torque को प्रसित करने के लिए किस प्रकार के key का प्रयोग करना है? तो आप high torque both direction में rotation करना है तो उसके लिए हम लोग करते हैं tangential key tangential key का प्रयोग करते हैं तो इसका correct answer होगा option D तो दखिए tangential key ये जो है key जो है pair में key मिलते हैं tangential key अब देखिए tangential key में जो क्या है? कि दो ratio होता है एक 1 is to 60 का ratio एक 1 is to 100 का ratio तो दोनों में से कोई आप ratio key में यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे एक key लगता है और यह key यहाँ पे यह लगते है इन key का अपयोग तब होता है जब impact प्रकार के बहुत उच टॉर्क घुमने की दोनों दिसाओं में transmit करना हो मतलब की टॉर्क को क्या करना है कि दोनों दिसाओं में transmit करना होगा तो हम लोग क्या करते हैं टेजेंटियल की का प्रयोग करते हैं इनके सामान, अनुप्रयोग, फ्लाइ विल, रोलिंग मिल्स इत्यादी में पाय जाते हैं कि what is the purpose of ring gauge ring gauge का उप्योग क्या है तो ring gauge का उप्योग हम लोग करते हैं किसी भी soft का outer diameter चेक करना तो check soft diameter बाहरी व्यास की जांच करने के लिए हम ring gauge का प्रयोग करते हैं तो इसका correct answer होगा option B चलिए अगले प्रस्ण पे which gauge you use to check the accuracy of an internal thread आंतरिक धागे की सटिकता जांच करने के लिए किस gauge का उप्योग करते हैं तो हमको आंतरिक जांच करना है तो दोस्तों ring gauge का आंतरिक नहीं करते हैं इसके लिए हम लोग बाहरी चलते हैं और यहां पे thread check करना यह जो है प्लेन साफ्ट को जांच करने के लिए snap gauge का प्रयोग जो है वो बाहरी जांच करने के लिए किया जाता है thread ring gauge के लिए बाहरी thread जांच करने के लिए यूज किया जाता है और center gauge जो है वो लेथ पे टूल्स को set करने के लिए किया जाता है तो ये चारो option इस question के अनुसार गलत है यदि question रहता बाहरी व्यास बाहरी thread जाचने के लिए तो इसका correct answer होगा होता option C लेकिन इस question के अनुसार इसका कोई भी option सही नहीं है तो इस question में हम लोग क्या कर सकते हैं कि यहां आंतरी के जगा पे ये जो है वो external कर सकते हैं तो external यहां पे बाहरी कर देंगे यदि तो ये सही हो जाएगा तो इसका यदि बाहरी होगा तो option C होगा यदि आंतरी होता तो हम लोग thread pluggage का पड़ियोग करते हैं चलिए अगले प्रसन पर है अगला प्रसन है कि वाट इस दे नेम आफ दे गेज गेज का नाम क्या है तो ये गेज जो है देख रहे हैं कि ये जो है टेपर में ये एक्सिस है तो ये हमारा क्या है टेपर रिंग गेज तो इसका correct answer होगा option C टेपर रिंग गेज अगला प्रसन है कि वाट इस दे प्रसेडियोड टू सेलेक्ट दा स्लीप गेज फोर पार्टिकुलर डाइमेंशन विसेस आयाम के लिए स्लीप गेज का निर्मान करने की क्या विदी है तो स्लीप गेज में हम लोग क्या करते हैं कि number of block जो है उसको ringing operation के द्वारा बनाते हैं तो इसका correct होगा start ringing with small sleep gauge इसका correct अंसर होगा option D कि sleep gauge में हम लोग एक से अधिक sleep को जोड़ने के लिए क्या करते हैं ringing operation करते हैं कि which process improve the quality of feet between the matting component कौन सी प्रकिरिया मिलने वाले घटकों के बीच feet की गुनवत्ता में सुधार करता है दो matting part है उसमें इसमें जो quality improve करता है feet में वो कौन सी प्रकिरिया है तो उसके द्वारा हम लोग lapping जो करते हैं तब दो मिलने वाले matting component होते हैं उनका quality जो है improve होता है तो इसका correct answer होगा option D तो दोस्तों ये काफी महत्पुन प्रस्न है आपके आने वाले ITI exam, CTI exam और apprenticeship के अलावा जितने भी प्रकार के ITI level के exam होते हैं उनके लिए बहुत ही महत्पुन प्रस्न है इनका अभिहास आप करेंगे तो आपका अच्छा score आएगा तो आसा करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा होगा यदि कोई doubt है तो comment कर सकते हैं चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिए बेल आइकन को दवाना ना बुले ताकि आपको मिले सबसे पहले update फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में